राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज इस वीडियो में हम कार्तिक स्नान के बारे में जानेंगे। साल 2023 में कार्तिक स्नान कब से शुरू करना है, क्या नियम होते हैं कार्तिक स्नान के, कार्तिक स्नान के दौरान हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए, क्या खाना चाहिए, स्नान कब करना चाहिए, यानी कार्तिक स्नान से संबंधित सभी जानकारियाँ आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। साल 2023 में कार्तिक स्नान शुरू हो रहा है 28 अक्टूबर से। 28 अक्टूबर को कार्तिक का पहला स्नान होगा। अश्विन मास के पूर्णिमा से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक कार्तिक का स्नान किया जाता है। पद्म पुराण में कार्तिक स्नान का बहुत बड़ा वर्णन बताया गया है। कहा गया है कि सामान्य जन यदि कार्तिक स्नान करते हैं तो इस जीवन में तो सुख पाते ही हैं, मृत्यु के बाद उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास को दामोदर मास भी कहते हैं। इस महीने में किए गए स्नान, दान, पूजा पाठ आदि का फल हमें कई गुना होकर मिलता है। कार्तिक स्नान करने के पांच नियम होते हैं। पहला जो नियम होता है वो है स्नान का नियम, दूसरा नियम तुलसी पूजन का, तीसरा हरि जागरण का, चौथा दीपदान का और पांचवा उद्यापन का। ये पांच नियम होते हैं कार्तिक स्नान के। इनके अनुसार ही हमें कार्तिक स्नान करना होता है। कार्तिक स्नान सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर ठंडे जल से स्नान करना होता है। सुबह पाँच बजे से पहले पहले तारों की छाँव में स्नान कर ले। उसके बाद हमें तुलसी जी का, पथवारी का, आंवले का पूजन करना होता है। कार्तिक मास में तुलसी पूजन का बहुत अधिक महत्व है, तो रोज नियम से स्नान के बाद तुलसी पूजन जरूर करें। आप तुलसी जी के पास ही पथवारी बना ले, फिर रोज उनकी भी पूजा करें, परिक्रमा करें, कार्तिक महात्म पढ़े या फिर सुने, कार्तिक की कहानियाँ सुने। उसके बाद हरि जागरण जरूर करें, यानी भगवान श्री हरि के निमित्त भजन जरूर करें। आप जितने चाहें उतने भजन कर सकते हैं, पर दो भजन तो जरूर ही करें। उसके बाद आप एक लोटा जल सूर्य देवता को समर्पित करें। इस तरह से हमें पूरे कार्तिक महीने सुबह पूजा करना होता है और शाम के समय दीपदान करना होता है, यानी हमें दीपक जलाना होता है। तुलसी जी में हम रोज़ सुबह शाम दिया जलाते हैं। अब हम जानते हैं कि कार्तिक में व्रत कैसे किए जाते हैं। तो देखिए, तीन तरीके होते हैं व्रत के। पहले तरीके में पूरे कार्तिक महीने अन्न नहीं खाया जाता है, पूरे महीने सिर्फ फलाहार ही किया जाता है, यानी पूरे महीने का व्रत किया जाता है। दूसरा जो तरीका होता है उसमें पूरे कार्तिक के महीने एक समय अन्न का सेवन किया जाता है, यानी पूरे दिन आप फलाहार कर सकते हैं, लेकिन जो अन्न है वो एक टाइम ही खाना होता है। तीसरा जो तरीका है कार्तिक व्रत का, उसमें सिर्फ पुण्य तिथियों में व्रत किया जाता है, यानी एकादशी, गोअष्टमी, आंवला नवमी, पूर्णिमा, इन पुण्य तिथियों में ही व्रत किया जाता है। इस तरह से कार्तिक में व्रत किया जाता है। इस महीने में दान का बहुत अधिक महत्व है। अन्न का दान सबसे बड़ा दान माना जाता है, क्योंकि अन्न जो होता है वो मनुष्य जीवन का आधार होता है, तो अन्न का दान जरूर करें। इसके साथ ही दीपदान जरूर करें, क्योंकि शास्त्रों की मान्यता है कि भगवान विष्णु ने कुबेर महाराज को ये आदेश दिया था कि जो भी लोग कार्तिक के महीने में दीपदान करेंगे उनको धन वैभव की कभी कमी नहीं होगी। तो आप कार्तिक के महीने में दीपदान जरूर करें। अब हम जानते हैं कि कार्तिक मास में हमें क्या खाना चाहिए क्या नहीं। तो सबसे पहले हमें दलहन यानी दाल का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे चने की दाल, मसूर की दाल, मटर, चने। जो चीज़ें दो टुकड़ों में विभाजित हो जाती है, दलहन जिन्हें बोलते हैं, वो हमें नहीं खानी चाहिए। इसके साथ बैगन, मूली, गाजर, इनका भी सेवन कार्तिक के महीने में नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही शरीर पर तेल भी कार्तिक के महीने में नहीं लगाना चाहिए। प्याज, लहसुन, तामसिक चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। कार्तिक स्नान के दौरान ज़मीन पे सोना चाहिए, बेड या चारपाई पे नहीं सोना चाहिए। साथ ही ब्रह्मचर्य व्रत का पालन भी करना चाहिए। कार्तिक स्नान से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। तो कार्तिक स्नान आप जरूर करें। पहले दिन यानी 28 अक्टूबर को स्नान के बाद आप संकल्प करें, भगवान से प्रार्थना करें कि आप पूरे कार्तिक स्नान का या व्रत का जो भी आप नियम ले उसका संकल्प करें कि हे भगवान, आप इसे निर्विघ्न पूरा करें। और देखिए, आप अपने शरीर के हिसाब से ही कोई नियम ले। अगर आप रोज़ सुबह ठंडे जल से स्नान नहीं कर सकते तो फिर आप कुछ और नियम भी ले सकते हैं, जैसे रोज़ दीपदान का, कार्तिक महात्म्य सुनने का, कार्तिक की कहानियाँ सुनने का, और भी बहुत सारे नियम हैं, वो भी आप ले सकते हैं। जो भी नियम ले उसे पूरे एक महीने नियम से निभाना होता है। इसलिए आप देख के जो भी आप नियम लेना चाहते हैं अपने शरीर के हिसाब से ही ले।
तो इस तरह से हमें कार्तिक महीने में कार्तिक स्नान करना होता है। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।